Hi guys, I am Apoorva, welcome back to my YouTube channel MP successors. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आपके अपकमिंग एग्जाम में आने के चांसेस हैं इनसे क्वेश्चंस। तो पर्यावरण ये हमारा आज का टॉपिक रहेगा। प्रीवियस ईयर एग्जाम पेपर में भी मैंने इसमें देखा है, तो इसके कुछ टॉपिक हैं जो आए हुए हैं। जैसे यहाँ पर है फर्स्ट क्वेश्चन ही आया हुआ था, आप देखेंगे previous year exam paper national means का मेरिट का। और जो आपका उत्कृष्ट विद्यालय मॉडल स्कूल वगैरह के हैं उनमें भी आपका साइंस और सोशल स्टडी जो सब्जेक्ट आते हैं उनसे रिलेटेड ये क्वेश्चन है आपका पर्यावरण का, ठीक है। यहाँ पर है वायु है, तो ये क्वेश्चन आया था आपका national means का मेरिट स्कॉलरशिप टेस्ट वाले एग्जाम में कि वायु क्या है, तो ये है गैसों का मिश्रण। तो उसमें लिखा हुआ था कि वायु की जगह हवा, हवा और वायु एक ही है, तो उसमें था हवा है, तो ये मिश्रण है, या उसने दो तीन टर्म और इसमें दिए थे, तो आपको जो है इसमें मिश्रण में क्लिक करना है, ठीक है। कि हवा क्या है, एक मिश्रण है, और इसमें क्या होता है, जो वायु है उसमें नाइट्रोजन है 78% यानी 78% और ऑक्सीजन 21% है, तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। और अदर गैसेस बाकी हैं। यहाँ पर बात करेंगे कि अब सेकंड यहाँ पर वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा है, ये आप अलग याद रख लेना क्योंकि नाइट्रोजन भी आता है कि जो हवा है या वायु है उसमें ऑक्सीजन कितने प्रतिशत है और नाइट्रोजन, ठीक। तो इससे आपके तीन क्वेश्चन बन सकते हैं। नेक्स्ट है कि वायु में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा, तो अगर हम बात करें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा की हवा में, तो ये है zero point zero three percent, ठीक है। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में देखने को मिला था, एक ये 2019 का जो national means cum merit scholarship exam है उसमें था। मैं अभी आपको पेपर भी डिस्कस करूंगी, तो पहले हम पूरे सिलेबस टॉपिक निपटा लें, उसके बाद मैं पेपर करूंगी, तो आप लोग उनमें भी देखिएगा, यही आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे और आप लोग भी खुद से सॉल्व करते जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा इसका ये राइट आंसर है, ठीक। कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा की बात करें तो कितनी है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत। आगे है पृथ्वी के सबसे करीब का मंडल है, बात करें तो ये होता है क्षोभ मंडल, जिसे हम बोलते हैं ट्रोपोस्फियर। ये पृथ्वी के सबसे करीब का मंडल है क्योंकि यहीं से शुरू होता है सबसे पहले क्षोभ मंडल, फिर समताप मंडल, ठीक है। इस टाइप से ये जो लेयर्स हैं ये हमारी पृथ्वी है, यहाँ पर हम रहते हैं, पेड़ पौधे यहाँ पर लगे हुए हैं, और इसकी सबसे ऊपर जो बादलों की परत है सबसे ऊपर वो कौन सी है, तो क्षोभ मंडल है। उसके बाद समताप मंडल, जहाँ पे एरोप्लेन वगैरह क्या होते हैं, उड़ाए जाते हैं। तो ये वाला आपको याद रखना है कि समताप मंडल में एरोप्लेन वगैरह हेलीकॉप्टर ये उड़ाए जाते हैं, ठीक है। और क्षोभ मंडल सबसे करीब की मंडल है पृथ्वी के। आगे है यहाँ पर कि मौसमी घटनाएं किस मंडल में घटित हैं। अगर हम मौसमी घटनाओं की बात करें तो ये हमारे क्षोभ मंडल में घटित होती हैं मौसमी घटनाएं। आगे है क्षोभ मंडल की मोटाई में वृद्धि होती है, तो कब होती है, तो ये है ग्रीष्म ऋतु में।
नेक्स्ट यहाँ पर है कि क्षोभ मंडल में प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाने पर ताप घटता है, तो कितना घटता है? तो ये है एक डिग्री सेल्सियस। क्षोभ मंडल में अगर आप प्रति एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर जाएंगे तो वहाँ का तापमान कम होता जाएगा, ठीक है। आगे बात करेंगे यहाँ पर तो क्षोभ मंडल में एक किलोमीटर की ऊंचाई पर जाने पर ताप घटता है कितना? तो छः दशमलव चार डिग्री सेल्सियस। हालांकि ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, ऊपर के जो थे वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। यहाँ पर है कि ग्रीन हाउस गैसें हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है आपका। ग्रीन हाउस गैसें कौन कौन सी हैं? तो ये है कार्बन डाइऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सी एफ सी और कार्बन डाइऑक्साइड सी ओ टू होता है। ये क्या कौन है? ग्रीन हाउस गैसेस हैं। आगे बात करेंगे यहाँ पर है कि वायु में जल की उपस्थिति कहलाती है। तो जो वायु होती है यानी हवा में जो जल की उपस्थिति है उसे हम आर्द्रता बोलते हैं, और आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर मापक यंत्र का यूज़ करा जाता है, हाइग्रोमीटर। तो ये आप याद रख लेना कि वायु में जल की उपस्थिति आर्द्रता कहलाती है और आर्द्रता को मापने के लिए जो यंत्र यूज़ किया जाता है उसको हाइग्रोमीटर कहते हैं, या बोलते हैं कि आर्द्रता मापी यंत्र कौन है, तो हाइग्रोमीटर पर आपको टिक लगाना होगा। आगे है कि भूमंडल पर जल भाग है, तो भूमंडल पर कितने प्रतिशत जल भाग है? तो ये है इकहत्तर प्रतिशत, स्वच्छ जल क्षेत्र दो दशमलव पाँच भाग है, ठीक। आगे है वातावरण तथा जीव मंडल के बीच का संबंध है, तो ये है पारिस्थितिकी। वातावरण और जीव मंडल के बीच का जो संबंध होता है उसे पारिस्थितिकी बोलते हैं। आगे है पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण होता है, तो ये है जीवाणु द्वारा, ये आपको याद रखना है। आगे है जीवमंडल पर ऊर्जा का मूल स्रोत क्या है, तो ये है सौर ऊर्जा। जीवमंडल में अगर ऊर्जा का स्रोत पूछे तो कौन है? सौर ऊर्जा, यानी सूर्य की ऊर्जा हमारे लिए सबसे ज़्यादा मूल स्रोत है जीवमंडल में जीवों का संचार के लिए। आगे यहाँ पर फलीदार पौधों की जड़ में पाया जाता है, तो राइजोबियम पाया जाता है फलीदार पौधों की जड़ों में, ये आपको याद रखना है। आगे है पृथ्वी के ताप को बनाए रखने के लिए उत्तरदायी है, तो ये है कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल वाष्प। नेक्स्ट यहाँ पर है कि वायुमंडल का सबसे ऊपरी परत है, तो ये है बाह्यमंडल। नेक्स्ट है यहाँ की चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी है, तो ये है लेटेराइट मिट्टी। आगे यहाँ है कि वन अनुसंधान संस्थान एफ आर आई स्थित है, तो ये देहरादून में स्थित है। नेक्स्ट है यहाँ पर कि ये भी याद रखना वन अनुसंधान संस्था और चाय की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी लेटेराइट और वायुमंडल में सबसे ऊपरी परत बाह्यमंडल। नेक्स्ट है यहाँ ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो यह है एस चंद्रशेखर ने, ये भी इम्पोर्टेंट है ब्लैक होल। फिर है वायुमंडल में किस परत में तापमान समान रहता है, तो यह स्ट्रेटोस्फीयर। यहाँ पर क्या होता है, तापमान जो है वो समान रहता है। ट्रोपोस्फीयर के बाद यानी क्षोभ मंडल के बाद आता है समताप मंडल, जिसे बोलते हैं स्ट्रेटोस्फीयर।
आगे है आकाश नीला दिखाई पड़ता है तो किसके कारण? तो प्रकीर्णन के कारण आकाश का रंग नीला दिखाई देता है, ठीक है, प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। आगे है विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है तो ये है प्रतिवर्ष पाँच जून को मनाया जाता है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, इनसे भी आपके जो जितने भी ये दिवस हैं इनसे भी ये क्वेश्चन आपका जरूर देखने को मिलेगा। तो ये है विश्व पर्यावरण दिवस का, तो ये है पाँच जून। आगे है ग्रीन हाउस प्रभाव होता है, तो ग्रीन हाउस प्रभाव होता है किसके कारण? तो ये है कार्बन डाइऑक्साइड के कारण ग्रीन हाउस प्रभाव होता है। आगे है गोबर गैस संयंत्र से निकलती है तो मीथेन गैस, जिसको बोलते हैं हम सी एच फोर, ये इसका फॉर्मूला है सी एच फोर, ठीक है, तो इसको बोलते हैं मीथेन गैस और ये किससे निकलती है? गोबर गैस संयंत्र से, ठीक है। आगे है वायुयान उड़ाने की आदर्श दशा पाई जाती है, तो जो वायुयान हैं उनको उड़ाने की आदर्श दशा तो किसमें पाई जाती है? समताप मंडल में। मैंने अभी बताया था क्षोभ मंडल, उसके बाद क्या आता है? समताप मंडल, और इसी में वायुयान उड़ाए जाते हैं। आगे है यहाँ पर किसी भी पारितंत्र में सबसे अधिक संख्या किसकी होती है? तो ये होती है प्रोड्यूसर की, ठीक है, जो पारितंत्र होते हैं उसमें सबसे अधिक मात्रा प्रोड्यूसर की होगी। आगे है पृथ्वी पर वायुमंडल का कारण है, तो ये है गुरुत्व, गुरुत्वाकर्षण या गुरुत्व, ठीक है, ये गुरुत्व आपको याद रखना है, पृथ्वी पर वायुमंडल का कारण। आगे है पौधे नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं तो नाइट्रेट आयन के रूप में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पौधे किस फॉर्म में नाइट्रोजन ग्रहण करते हैं, तो नाइट्रेट के फॉर्म में, ठीक है, ये क्वेश्चंस भी काफ़ी बार आ चुके हैं एग्जाम में। ये है चिपको आंदोलन किससे संबंधित है, तो ये वन संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट है east sorry Indian Institute of Forest Management कहाँ पर स्थित है, तो ये भोपाल में स्थित है, Indian Institute of Forest Management. Next है कि मौसम को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो ये है ताप, वायु और वर्षा, ये तीनों ही क्या हैं, मौसम को प्रभावित करने वाले कारक हैं। आगे है सबसे अधिक मौसम प्रभावित होता है, तो ये है चक्रवातों से, ठीक है, ये आपको याद रखना है, सबसे अधिक मौसम चक्रवातों से प्रभावित होता है। फिर है यहाँ पर पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है, तो कौन करती है, तो ये है ओजोन गैस यानी O three, O three gas पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। आगे यहाँ पर है ओजोन परत मापने की इकाई है, तो ये है डॉप्शन। आगे है विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, तो 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस मनाया जाता है, ठीक है। इसके बाद है विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व वानिकी दिवस मनाया जाता है 21 मार्च को। तो ये दोनों ही आपको याद रखना है, ओजोन दिवस 16 सितंबर को और विश्व वानिकी दिवस 21 मार्च को, ठीक है।
आगे है यहाँ पर कि ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस कौन सी है, तो ये है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इसी की वजह से क्या हो रहा है, जो ओजोन परत है उसमें छिद्र हो रहा है, वो क्या हो रही है, मेल्ट हो रही है, तो ये नष्ट करने वाली गैस है क्लोरोफ्लोरोकार्बन सी एफ सी। आगे है रेडियो तरंगों एवं विद्युत चुंबकीय तरंगें बहती हैं, तो ये है आयन मंडल में। आयन मंडल में रेडियो तरंग और विद्युत चुंबकीय तरंगें बहती हैं। आगे है प्रकाश तरंगों के मापने की इकाई है, तो ये है एंगस्ट्रॉम। ठीक है, ये आपको याद रखना है, प्रकाश तरंगों के मापने की इकाई एंगस्ट्रॉम है। फिर है वायु, यहाँ पर है पृथ्वी के वायुमंडल में, पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व होता है, तो ये है आयन मंडल में। जो पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व है ये आयन मंडल में होता है। ठीक है, आगे है भूपर्पटी पर सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है, तो ये है ऑक्सीजन। नेक्स्ट है ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व, तो हाइड्रोजन है ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व। ठीक है, और भूपर्पटी में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व ऑक्सीजन, और पृथ्वी के वायुमंडल का सर्वाधिक घनत्व आयन मंडल से बना होता है। आगे है संसार का सर्वाधिक प्रसिद्ध कीटनाशक है, तो ये है D D T. D D T ये सब सर्वाधिक प्रसिद्ध कीटनाशक है जो कीटाणुओं को मारता है। ठीक है, खेतों में जैसे फसलों वगैरह में अगर कीड़े वगैरह लग जाते हैं तो डीडीटी का उपयोग किया जाता है। आगे है यहाँ कि अम्लीय वर्षा का मुख्य कारक है, तो सल्फर डाइऑक्साइड यानी एस ओ टू जो है ये अम्लीय वर्षा का यानी एसिड रेन का मुख्य कारक है। कौन है? Sulphur dioxide. अब है ओजोन परत मिलती है, तो ओजोन परत कहाँ मिलती है? तो यह समताप मंडल में ओजोन परत मिलती है। आगे है क्षारीय मृदा में उगने वाला पौधा कहलाता है, तो ये हेलोफाइट कहलाता है जो क्षारीय मृदा में उगता है। ठीक है, अब है मरुस्थल में उगने वाला पौधा कहलाता है, तो मरुस्थल में उगने वाला पौधा जीरोफाइट कहलाता है और क्षारीय मृदा में उगने वाला पौधा हेलोफाइट कहलाता है। ठीक है, आगे है यहाँ पर गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन है, तो सौर विकिरण, ये गैर परंपरागत है। ठीक है, तो ये कौन सा है? गैर परंपरागत में सौर विकिरण, ये आपको याद रखना है, यानी सूरज जो है सन की लाइट, सूर्य की ऊर्जा कौन है? गैर परंपरागत ऊर्जा का स्रोत है। आगे है संचार उपग्रह किस मंडल में अवस्थित होते हैं, तो जो संचार उपग्रह हैं वो आयन मंडल में अवस्थित होते हैं। तो ये जो हमारे पर्यावरण का टॉपिक था ये ख़त्म हो गया है। ये इंपॉर्टेंट सारे टर्म थी, आप लोग अगर एक बार अच्छे से लर्न करके जाएंगे, एक दो बार रिवाइज कर लेना पेपर में जाने से पहले, तो आप लोगों के एक दो क्वेश्चन इससे आराम से फंस जाएंगे। Thanks for watching my videos. Please video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.